स्पीकर के लिए बीजेपी में चार नामों की चर्चा तेज हो गई है। BhartrihariMahtab के नाम की भी चर्चा तेज हो चुकी है। बात की जाए तो सांसद राधा मोहन सिंह भी इस रेस में आगे चल रहे हैं। 26 जून को लोकसभा स्पीकर का चुनाव होना है। लोकसभा स्पीकर को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं। स्पीकर चुनाव पर विपक्षी पार्टियां भी लगातार अपनी नजरें बनाए हुए हैं। स्पीकर चुनाव में विपक्ष खेल भी कर सकता है। स्पीकर के लिए बीजेपी में लगातार चार नामों की चर्चा है, जिसमें पूर्व स्पीकर ओम बिरला का भी नाम सामने आ रहा है। सूत्रों के हवाले से स्पीकर को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं। पूर्व लोकसभा स्पीकर ओम बिरला के बाद जो सांसद है राधा मोहन सिंह, उनका भी नाम जो है इस रेस में चल रहा है। इसके बाद बात की जाए तो डी पुरंदेश्वरी, जो आंध्र प्रदेश बीजेपी की प्रदेश अध्यक्ष हैं और जो टीडीपी प्रमुख है चंद्रबाबू नायडू, उनकी पत्नी की बहन भी है डी पुरंदेश्वरी, तो डी पुरंदेश्वरी का भी नाम चर्चा में है। ऐसे में देखना ये होगा कि 26 जून को जब लोकसभा स्पीकर का चुनाव होगा तो आखिरकार ये कुर्सी किसको सौंपी जाती है, ये फिलहाल सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है। लेकिन सूत्रों के हवाले से खबर सामने आ रही है कि जो लोकसभा का स्पीकर का जो पद है वो भी भारतीय जनता पार्टी अपने ही पक्ष में, यानी कि अपनी ही झोली में रखना चाह रही है। और इसी पर ज्यादा बातचीत के लिए सीधे हमारे सहयोगी रानू मिश्रा हमारे साथ न्यूज रूम से लाइव जुड़ गए हैं। रानू, चुनावी परिणाम सामने आने के बाद सबसे बड़ा सवाल है कि लोकसभा का अगला स्पीकर कौन होगा?
और बिल्कुल देखिए रिद्धि, बड़ी जानकारी जो सूत्रों के हवाले से सामने आ रही है वो ये कि चार नामों पर लगभग जो है चर्चा काफी तेज हो गई। हालांकि नाम तो कई हैं स्पीकर के पद की रेस में, लेकिन जो चार नाम भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बताए जा रहे हैं उनमें सबसे ऊपर जो नाम है पूर्व स्पीकर ओम बिरला का नाम सबसे ज्यादा चल रहा है।
जी
कयास लग रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी इस बार भी कहीं ना कहीं जो है ओम बिरला के नाम पर अपनी मोहर लगा सकती है, सहमति बना सकती है। और दूसरा नाम जो है वो कहीं ना कहीं राधा मोहन सिंह का भी बताया जा रहा है। राधा मोहन सिंह कृषि मंत्री भी रहे हैं मोदी सरकार के पहले कैबिनेट में और वो कह सकते हैं वरिष्ठ सांसद भी हैं, क्योंकि छह बार के सांसद हैं राधा मोहन सिंह, बिहार से आते हैं, तो कुल मिलाकर उनके नाम पर भी कहीं ना कहीं सहमति बन सकती है। लेकिन बड़ी चीज है ये है, एक नाम और चल रहा है BhartrihariMahtab का, जिनको भी प्रोटेम स्पीकर बनाया गया है, उनके नाम पर भी कहीं ना कहीं चर्चा चल रही है।
जी।
इसके अलावा एक और सांसद जो हैं तमिलनाडु से आती हैं, उनके नाम पर भी चर्चा चल रही है। तो चार ऐसे जो नाम हैं जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जिनकी चर्चा इस वक्त सबसे ज्यादा चल रही है, क्योंकि समय बहुत कम बचा है। कल और परसों का दिन शेष है। उसके बाद 26 तारीख को जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्पीकर के पद का प्रस्ताव रखेंगे और उसके बाद जो है 26 तारीख को इस पर बाकायदा चुनाव होगा।
जी।
लेकिन बड़ी चीज यह है, कल संसद का सत्र शुरू हो रहा है, 18वीं लोकसभा का पहला सत्र शुरू हो रहा है, जिसमें सांसदों को बाकायदा शपथ दिलाई जाएगी। हरि जो मेहताब जो प्रोटेम स्पीकर बने उनकी तरफ से, BhartrihariMahtab की तरफ से वो कहीं ना कहीं इनको शपथ दिलाएंगे। लेकिन उसके बाद जो घमासान होगा वो 25 तारीख को होगा, क्योंकि 26 को इलेक्शन होना है स्पीकर के पद के लिए।
जी।
लेकिन उससे पहले बड़ी चीज ये है कि एनडीए के जो सहयोगी दल हैं, खासकर जेडीयू और टीडीपी, इनको क्या भारतीय जनता पार्टी मना पाएगी, ये देखना बड़ा महत्वपूर्ण होगा। क्योंकि अगर जेडीयू की बात करें तो जेडीयू की तरफ से तो हरी झंडी है कि बीजेपी ही अपना अगर स्पीकर बनाती है तो उन्हें कोई इस प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। ये केसी त्यागी क्लियर कर चुके हैं, साफ कर चुके हैं और नीतीश कुमार भी लगभग लगभग क्लियर कर चुके हैं।
जी।
लेकिन दिक्कत आ सकती है तो वो तेलुगु देशम पार्टी चंद्रबाबू नायडू की तरफ से आ सकती है। टीडीपी कहीं इसमें कोई रोड़ा ना लगाए, क्योंकि टीडीपी चाहती है कि उनकी पार्टी का कोई सांसद स्पीकर बने। फिलहाल देखना बड़ा महत्वपूर्ण होगा।
जी।
इसकी पूरी जिम्मेदारी जो है जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उनको दी गई है, उनको सौंपी गई है कि कुल मिलाकर वो स्पीकर के लिए आपसी जो सहयोगी दल हैं, एनडीए के घटक दल हैं, उनके साथ सहमति बनाएं और स्पीकर के पद पर एक आम सहमति बनाएं जिससे चुनाव में कोई रोड़ा ना हो। हालांकि बीजेपी के सामने चुनौतियां काफी हैं।
बिल्कुल रानू, यहाँ पर आप टीडीपी की बात कर रहे थे तो जेडीयू तो पहले ये क्लियर कर चुकी है कि चलिए ठीक है बीजेपी का ही कोई स्पीकर बन जाए, लेकिन टीडीपी की बात की जाए, जिस तरीके से सूत्रों के हवाले से खबर है कि स्पीकर को लेकर जो डी पुरंदेश्वरी है उनका भी नाम सबसे आगे चल रहा है। अगर डी पुरंदेश्वरी की बात की जाए तो पहली बात तो एन टी रामाराव की बेटी है और टीडीपी प्रमुख जो चंद्रबाबू नायडू है उनकी पत्नी की बहन है। जो डी पुरंदेश्वरी है वो टीडीपी के रिश्तेदार भी हैं। अगर डी पुरंदेश्वरी का नाम बीजेपी स्पीकर पद के लिए आगे रखती है तो मेरे हिसाब से टीडीपी को इसमें कोई आपत्ति दर्ज नहीं करवा पाएगी।
देखिए, होता क्या है, राजनीति में रिश्तेदारी मायने नहीं रखती है, राजनीति में पद बड़ा मायने रखता है। यहाँ पर अगर भाई भी होता तेलुगु देशम पार्टी की तरफ से कोई, या फिर उनके आ, कह सकते हैं चंद्रबाबू नायडू का वो दूसरी पार्टी में होते, तब भी चंद्रबाबू नायडू कह सकते हैं राजी नहीं होते। तो यहाँ पर बात पार्टी की है, बात विचारधारा की है, क्योंकि जो आप बता रहे हैं, जो रिश्तेदारी आप निकाल रही हैं, वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं, पहले ये सोचना पड़ेगा।
जी।
तो कुल मिलाकर टीडीपी ये देखेगी कि उनके कोटे से, यानी उनकी पार्टी से जो सांसद चुना गया है, सांसद बना है, किसी एक को लोकसभा के स्पीकर का पद दिया जाए।
बिल्कुल।
लेकिन ये लगभग तय माना जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी जैसे जो मुख्य विभाग थे खासकर वो अपने पास उन्होंने रखे, अपने डिपार्टमेंट जो पुराने थे वो लगातार अपने पास बीजेपी ने रखे, उन पर कोई समझौता नहीं किया।
जी।
तो स्पीकर के पद पर भी भारतीय जनता पार्टी किसी भी सूरत में सहयोगी दलों से कोई समझौता करना नहीं चाहेगी, यानी स्पीकर का पद भारतीय जनता पार्टी अपने पास ही रखना चाहती है और वो इसके लिए मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं आपसी सहयोग मेल जो है, तालमेल है, उसको बिठाने में भी कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से कामयाब रहेगी। उसकी पूरी जिम्मेदारी राजनाथ सिंह को सौंपी गई है। उन्होंने सहयोगी दलों के साथ कई मीटिंगें भी की हैं, कई दौर की उनकी बातचीत भी हुई है। लेकिन बड़ी चीज़ यह है कि इस बातचीत के बाद अब जब 26 तारीख को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्पीकर के पद के नाम का प्रस्ताव रखेंगे, तब देखना बड़ा महत्वपूर्ण होगा कि इस पर कैसे आम सहमति बनती है।
जी।
लेकिन चुनौतियां बीजेपी के सामने दो सबसे बड़ी हैं। पहली चुनौती उनकी अपने सहयोगी दलों को मनाना, हालांकि वो मान जाएंगे इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हो सकता है ना भी माने। लेकिन दूसरी सबसे बड़ी चुनौती है विपक्षी खेमे के, क्योंकि विपक्ष 2014 और 19 वाला नहीं है, विपक्ष ये 2024 का है।
जी।
विपक्ष काफी मजबूत स्थिति में है।
बिल्कुल।
विपक्ष मांग कर रहा है कि डिप्टी स्पीकर का पद अपोजिशन पार्टी को दिया जाए, विपक्षी खेमे को दिया जाए, तब वो स्पीकर के पद पर आम सहमति बनाने को राजी होंगे, मतलब स्पीकर पद का चुनाव नहीं होगा। अगर डिप्टी स्पीकर का पद नहीं देते हैं विपक्षी पार्टियों को भारतीय जनता पार्टी, एनडीए घटक दल, तो कुल मिलाकर जो है 26 तारीख को स्पीकर के पद पर चुनाव होगा और बाकायदा इसके लिए वोट डाले जाएंगे।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।